नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग Employability स्किल का दोस्तों ये जो चौथा चैप्टर है कम्युनिकेशन स्किल्स, इसका दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन देखेंगे। तो जो भी स्टूडेंट ITI 1st year के हैं आप लोग इसको अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि दोस्तों आपका 25 क्वेश्चन इसी से आपका आने वाला है Employability स्किल से। तो ये चौथा जो मॉड्यूल है कम्युनिकेशन स्किल, इसमें देखिए पहला क्वेश्चन कर रहा है we can share our thoughts, ideas and feeling through, यानी कि जब हम अपने विचारों, विचारों और भावनाओं को किसके माध्यम से साझा कर सकते हैं। तो देखिए हम अपने विचारों, विचारों और भावनाओं को हम लोग किसके थ्रू, तो ये कम्युनिकेशन यानी कि संचार के माध्यम से दोस्तों हम लोग साझा कर सकते हैं। ठीक, तो हम अपने थॉट्स यानी कि सोच को, विचार को, फीलिंग को ये हम लोग संचार यानी कि कम्युनिकेशन के माध्यम से साझा कर सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है effective communication needs to be a, प्रभावी संचार होना जरूरी है क्यों। तो देखिए जो आपका इफेक्टिव कम्युनिकेशन जो जरूरी होता है वह दोस्तों कैसा होना चाहिए, सरल, साफ और पूरा होना चाहिए। तो यहाँ पर दूसरे का यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। ठीक, तो ये हो गया आपका। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है which among these is not a type of communication, इनमें से कौन सा संचार का एक प्रकार नहीं है, मौखिक, नॉन वर्बल, तस्वीर और दुख। तो संचार का जो प्रकार नहीं है वो है आपका दोस्तों दुख। दुख आपका संचार का प्रकार नहीं है, यानी कि कम्युनिकेशन का प्रकार यहाँ पर दुख नहीं है, सारो। चौथा क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहे हैं Nitya wanted to discuss an issue with her teammates, what type of communication is it. Nitya उनसे किसी मुद्दे पर चर्चा करना चाहती है, करना चाहती थी टीम के साथी, या किस प्रकार का संचार है। ठीक, यानी कि यहाँ पर कहा गया है कि Nitya wanted to discuss an issue with her teammate, what type of the communication it is. तो देखिए अगर नीता जो है अपने टीममेट के साथ अगर कोई डिस्कशन करना चाहती है तो ये जो है दोस्तों आप किसके माध्यम से कर सकती है, तो वर्बल यानी कि मौखिक रूप में कर सकती है। किस प्रकार का संचार है ये, तो ये आपका वर्बल यानी कि मौखिक संचार है। पांचवा क्वेश्चन है the way we sit, our facial expression and body language show communication. किस तरह से हम बैठते हैं, हमारे चेहरे की अभिव्यक्ति और शारीरिक भाषा किसका संचार दर्शाती है, तो यह दर्शाती है दोस्तों आपका नॉन वर्बल यानी कि अशाब्दिक का। यहाँ पर ऑप्शन नंबर दोस्तों ए करेक्ट होगा। ठीक, क्या करेक्ट होगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, नॉन वर्बल।
ठीक, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए टिक नहीं लग रहा है, तो यहाँ पर पांचवें का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, छठा क्वेश्चन कर है verbal communication is the use of, मौखिक संचार का उपयोग क्या है? तो देखिए मौखिक संचार का जो उपयोग है दोस्तों ये रहता है आपका शब्द है, तो मौखिक संचार शब्द का उपयोग है। ठीक, तो verbal communication is the use of word हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी। सातवां क्वेश्चन है फॉर्म ऑफ वर्बल कम्युनिकेशन, मौखिक संचार के रूप क्या है? तो देखिए मौखिक संचार के जो रूप रहता है दोस्तों वो है कि लिखा हुआ और बोला जा सकता है, यानी कि बोथ ए एंड बी दोनों हो जाएगा। तो मौखिक संचार के रूप में लिखा हुआ और बोला जा सकता है दोनों हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन है क्लियर कम्युनिकेशन लीड्स टू, स्पष्ट संचार किसकी ओर ले जाता है? तो देखिए जो स्पष्ट संचार होता है दोस्तों वह फास्ट वर्कर, फास्टर वर्क यानी कि तेज काम की ओर ले जाता है। ठीक, पांच, यहाँ पर नौवां क्वेश्चन है कि Sita is speaking to her customers to understand how to improve her business, what type of communication is this. Sita अपने ग्राहकों से यह समझने के लिए बात कर रही है कि अपने व्यवसाय को कैसे बेहतर बनाया जाए या किस प्रकार का संचार है। तो यह दोस्तों आपका है वर्बल कम्युनिकेशन यानी कि मौखिक संवाद है। दसवां क्वेश्चन है Raj and Tej talk to each other only on the phone, what type of the communication is this. Raj और तेज एक दूसरे से सिर्फ फोन पर ही बात करते हैं, यह किस प्रकार का संचार है? तो यह दोस्तों आपको वर्बल कम्युनिकेशन यानी कि मौखिक संवाद है। ग्यारह number question, letter is a form of which type of communication. जो पत्र होता है यह किस प्रकार का कम्युनिकेशन होता है? तो देखिए जो पत्र होता है दोस्तों यह रिटर्न यानी कि लिखा हुआ कम्युनिकेशन होता है। बारह number question, a formal letter can be used for dot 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 purpose. एक औपचारिक पत्र का उपयोग किसके लिए किया जा सकता है? तो देखिए एक औपचारिक पत्र का उपयोग दोस्तों हम लोग किसके लिए कर सकते हैं? तो ऑफिशियल यानी कि अधिकारी के लिए किया जा सकता है। तेरह नंबर क्वेश्चन है R E G reg in the letter means, अक्षर में रेग का अर्थ क्या है? तो देखिए दोस्तों अक्षर में रेग का मतलब होता है आर ई जी मतलब होता है रिगार्डिंग के बारे में। तो तेरह का यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है Tom received a letter but it did not have any details of whom sent it, the letter was missing the dot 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 address. Tom को एक पत्र मिला लेकिन इसमें इसका कोई विवरण नहीं था कि इसने किसने भेजा था, पत्र में पता गायब था। तो देखिए पत्र में क्या गायब था, तो यहाँ पर सेंडर यानी कि भेजने वाले का पता गायब था, जिसके कारण ये पता नहीं चल पा रहा था कि इस पत्र को किसने भेजा है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है Sam wanted to apply for a job, he thought of writing a cover letter to the company but his friend suggested to attach dot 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 with the cover letter. Sam नौकरी के लिए आवेदन करना चाहता था, उसने कंपनी को एक कवर लेटर लिखने के बारे में सोचा, लेकिन उसके दोस्त ने कवर लेटर के साथ क्या संलग्न करने का सुझाव दिया? तो देखिए इसके साथ उन्होंने रिज्यूम को, ठीक, तो रिज्यूम संलग्न करने के बारे में सुझाव दिया। अब है यहाँ पर सोलह number question, which is not a type of non verbal communication, कौन से गैर मौखिक संचार का प्रकार नहीं है? तो देखिए गैर मौखिक संचार का जो प्रकार नहीं है वह है दोस्तों आपका ईमेल। ऑप्शन नंबर यहाँ पर एक करेक्ट हो जाएगा, ईमेल। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, shouting shows we are angry, talking very slowly shows we are tired or sleepy, what part of non verbal communication helps us understand this. चिल्लाने से पता चलता है कि हम क्रोधित हैं, बहुत धीरे धीरे बात करने से पता चलता है कि हम थके हुए हैं या नींद आ रही है। गैर मौखिक संचार का कौन सा भाग हमें इसे समझने में मदद करता है? तो यह रहता है दोस्तों टोन ऑफ वॉइस, यानी कि आवाज का लहजा। अठारह नंबर क्वेश्चन है, distance between yourself and the other person is called, आपके और दूसरे व्यक्ति के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है? ठीक, तो आपके और दूसरे व्यक्ति के बीच की दूरी को दोस्तों हम लोग स्पेशियल डिस्टेंस यानी कि स्थानिक दूरी कहते हैं। ठीक, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, Samuel meets his coworker Jerry every day in office, when we are with a coworker we should not stand or sit dot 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 to him. Her rose office में अपने सहकर्मी जेरी से मिलता है। जब हम किसी सहकर्मी के साथ होते हैं तो हमें उसके सामने खड़ा या बैठना नहीं चाहिए। तो ये रहता है दोस्तों आपका टू क्लोज, यानी कि बहुत समीप, सामने खड़ा या बैठना नहीं चाहिए। बीस नंबर क्वेश्चन है, Cherry is going for an interview, what should she not do. Cherry एक साक्षात्कार के लिए जा रही है, उसे क्या नहीं करना चाहिए? तो देखिए अगर चेरी साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू के लिए जा रही है तो उसको दोस्तों बहुत ज़्यादा मेकअप या परफ्यूम नहीं लगाना चाहिए। ठीक, तो यहाँ पर हो जाएगा apply too much makeup और परफ्यूम। तो इंटरव्यू के समय जाते समय आपको ज़्यादा मेकअप और परफ्यूम नहीं लगाना चाहिए। बीस के यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए इक्कीस number question, you can speak to your friend, आप अपने मित्र से बात कर सकते हैं। तो देखिए जब आप अपने मित्र से बात करते हैं तो वह इनफॉर्मली यानी कि अनौपचारिक रूप से बात करते हैं।
बाईस नंबर क्वेश्चन है which is not a type of communication कौन सा संचार का प्रकार नहीं है? तो देखिए संचार का जो प्रकार नहीं है वो है दोस्तों आपका ड्राइविंग ड्राइविंग संचार का प्रकार नहीं है। तेईस नंबर क्वेश्चन है formal communication is used at औपचारिक संचार का उपयोग कहाँ में किया जाता है? तो देखिए फॉर्मल कम्युनिकेशन जो यूज किया जाता है दोस्तों वह आपका वर्क प्लेस में किया जाता है, कार्यस्थल में किया जाता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है Vinod met his new manager at his work place he had to dot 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 himself first. Vinod अपने कार्यस्थल पर अपने नए मैनेजर से मिले, उसे पहले खुद को क्या करना पड़ा? तो उसे दोस्तों खुद को सबसे पहले इंट्रोड्यूस यानी कि परिचय देना पड़ा। ठीक, तो विनोद अपने कार्यस्थल पर अपने नए मैनेजर से मिला, उसे पहले खुद का परिचय दे, देना पड़ा। ठीक, पच्चीस नंबर क्वेश्चन है whenever we are communicating we have to be dressed appropriately, maintain our body language and maintain. जब हम, जब भी हम किसी संचार, जब भी हम संचार कर रहे हों तो उसे उचित कपड़े पहनने होंगे, अपने शारीरिक भाषा बनाए रखनी होगी और क्या बनाए रखना होगा, तो ये रहता है दोस्तों आपका आई कांटेक्ट यानी कि आँखों से संपर्क। छब्बीस number question, exchange of ideas happen through, विचारों का आदान प्रदान किसके माध्यम से होता है? तो देखिए विचारों का जो आदान प्रदान होता है वह कम्युनिकेशन यानी कि संचार के माध्यम से होता है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है at work place communication must follow the, कार्यस्थल पर संचार को क्या पालन करना चाहिए? तो देखिए कार्यस्थल पर संचार को दोस्तों जो पालन करना चाहिए वो रहता है आपका, ऐसा यहाँ पर देखिए कुछ दिया नहीं है इसमें आपका। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिकेट मेनली थ्रू, यानी कि संगठन में मुख्य रूप से किसके माध्यम से संवाद करते हैं? तो देखिए ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिकेशन में communicate mainly through the emails, यानी कि ईमेल के माध्यम से होता है। अब देखिए यहाँ पर है ट्वेंटी नाइन नंबर का question, Surya and his team of ten member are in a meeting, Surya is speaking in Hindi, six member in his team understand Hindi, four member do not understand Hindi, what should Surya not do. Surya और उसकी दस सदस्यों की टीम एक बैठक में है, सूर्य हिंदी में बोल रहा है, उसकी टीम में छह सदस्य हिंदी समझते हैं, चार हिंदी समझ नहीं पाते हैं, तो सूर्य तो सूरज को क्या करना चाहिए या सूर्य को क्या करना नहीं चाहिए, तो सूर्य को क्या नहीं करना चाहिए, ऐसे यहाँ पर कहा गया है। तो यहाँ पर स्पीक इन हिंदी यानी कि उसको हिंदी में नहीं बोलना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखिए उसकी टीम में छह सदस्य हिंदी, दस सदस्यों की एक टीम सूर्य हिंदी बोल रहा है, उसकी टीम में छह सदस्य हिंदी समझते हैं, चार हिंदी नहीं समझ पा रहे हैं, सूर्य को क्या नहीं करना चाहिए, तो हिंदी में बोलो। ठीक, तो ट्वेंटी नाइन का यहाँ पर दोस्तों डी आंसर करेक्ट हो जाएगा।
तीस नंबर क्वेश्चन है, Vishu has to send some secret official document to his manager, how should he not send it. Vishu को अपने मैनेजर के कुछ गुप्त आधिकारिक दस्तावेज भेजने हैं, उसे कैसे नहीं भेजा जाना चाहिए? तो उसे दोस्तों व्हाट्सएप के माध्यम से नहीं भेजना चाहिए, ठीक। बाकी मेल माध्यम, स्पीड पोस्ट और इन सब के माध्यम से आप लोग भेज सकते हैं वो लोग। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, different people work together on the same task is called. अलग अलग लोग एक साथ मिलकर एक ही कार्य करते हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो उसे दोस्तों हम लोग कहते हैं टीम वर्क। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट हो जाएगा, टीम वर्क, ठीक। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए करेक्ट होगा, टीम वर्क। तो यहाँ पर टीम वर्क हो गया। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, the concept of best describes importance of team work, ठीक, यानी कि कौन, किसकी अवधारणा टीम वर्क के महत्व का सबसे अच्छा वर्णन करती है? तो देखिए ये रहता है आपका दोस्तों तालमेल। तो तालमेल की अवधारणा टीम वर्क के महत्व को सबसे अच्छा वर्णन करती है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि sharing will helps everyone feel involved and, साझा करने से सभी को जुड़ाव महसूस करने में मदद मिलेगी और वहाँ प्रेरित करने में भी मदद मिलेगी, यानी कि मोटिवेटेड, ठीक। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, Ram, Vinay and Sandeep are working as a team to finish the geography project. Vinay is sharing his thoughts, what are Vinay and Sandeep supposed to do. Ram, Vinay और संदीप भूगोल परियोजना को पूरा करने के लिए एक टीम के रूप में काम कर रहे हैं। विनय अपने विचार साझा कर रहे हैं। विनय और संदीप को क्या करने वाले हैं? तो ये है दोस्तों आपका लिसन एक्टिवली, यानी सक्रियता से सुनना। पैंतीस number question, Tina and Lara team are working together to finish the school painting project, what should both the team do to finish the project. Tina और लायरा की टीम स्कूल पेंटिंग प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए मिलकर काम कर रही हैं। परियोजना को पूरा करने के लिए दोनों टीमों को क्या करना चाहिए? तो इस परियोजना को पूरा करने के लिए दोस्तों शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि जिम्मेदारी साझा करना चाहिए। यहाँ पर पैंतीस का भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि आर्गुमेंट और disagreement between two group of people is called. लोगों के दो समूहों के बीच बहस या असहमति को क्या कहा जाता है? तो देखिए लोगों के दो समूहों के बीच बहस या असहमति को दोस्तों हम लोग कहते हैं टकराव, यानी कि कॉन्फ्लिक्ट।
सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, कॉन्फ्लिक्ट यूजुअली क्रिएटेड, टकराव आमतौर पर क्या पैदा करती है? तो देखिए जो टकराव होती है आमतौर पर निगेटिव इमोशन, नकारात्मक भावनाएँ पैदा करती हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, conflict in work place affect, कार्यस्थल पर टकराव किसको प्रभावित करता है? तो देखिए कार्यस्थल पर जो टकराव होता है वह दोस्तों एबिलिटी टू वर्क, काम करने की क्षमता को प्रभावित करता है। ठीक, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, James had to meet his team member Suraj, Reena and Nagma on Friday. James called Suraj and Reena but he did not inform Nagma. This is an example of. James को शुक्रवार को अपनी टीम के सदस्यों सूरज, रीना और नगमा से मिलना था। जेम्स ने सूरज और रीना को बुलाया लेकिन उसने नगमा को नहीं बताया। यह एक किसका उदाहरण है? तो यह दोस्तों आपका पुअर कम्युनिकेशन यानी कि खराब संचार का उदाहरण है। चालीस नंबर क्वेश्चन है, Shweta and Rakshit are co-workers, they are angry with each other because they have not completed a project properly, which is a good way to resolve such conflict in the workplace. Shweta और रक्षित सहकर्मी हैं, वे एक दूसरे से नाराज हैं क्योंकि उन्होंने एक प्रोजेक्ट ठीक से पूरा नहीं किया है। कार्यस्थल में इस तरह के संघर्षों को हल करने का एक अच्छा तरीका कौन सा है? तो ये अच्छा तरीका है दोस्तों कि find a different way to solve the problem, समस्या को हल करने के लिए विभिन्न तरीके खोजें। इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, negative comment made about our action or performance is called. हमारे कार्य प्रदर्शन के बारे में की गई नकारात्मक टिप्पणियों को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है दोस्तों आपका आलोचना। तो क्रिटिसिज्म यहाँ पर यानी कि आलोचना यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, if a person receives harsh, unfair and very negative criticism, they feel very unhappy, what type of criticism is this. यदि किसी व्यक्ति को कठोर, अनुचित और बहुत नकारात्मक आलोचना मिलती है तो वे बहुत दुखी महसूस करते हैं। यह किस प्रकार की आलोचना है? तो ये जो आलोचना है दोस्तों ये आपका अनफेयर क्रिटिसिज्म यानी कि अनुचित आलोचना है। During criticism we must remain and to the person. आलोचना के दौरान हमें व्यक्ति के प्रेरित और रहना चाहिए। तो देखिए आलोचना के दौरान हमें व्यक्ति के प्रति यहाँ पर क्या होना चाहिए, तो यहाँ पर शांत हो जाओ और सुनो रहना चाहिए, यानी कि शांत और सुनते रहना चाहिए। तो आलोचना के दौरान हमें व्यक्ति के प्रति शांत हो जाना चाहिए और सुनते रहना चाहिए। और यहाँ पर तिरालीस का भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि Priya received constructive helpful criticism from the man, her manager about her latest project, what should she do. Priya को अपने नवीनतम प्रोजेक्ट के बारे में अपने मैनेजर से रचनात्मक सहायक आलोचना मिली, क्या करे वह? तो वह क्या करे, तो क्या करे कि उसको सुने, समझे और उसके प्रबंधन को धन्यवाद करे। ठीक, तो यहाँ पर ऑल ऑफ द एबव हो जाएगा चौवालीस का डी आंसर। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, Kishore manager give give his sorry him positive and negative feedback, Kishore is feeling confused, what should he do next. Kishore के मैनेजर ने उन्हें सकारात्मक और नकारात्मक प्रक्रिया दी। किशोर भ्रमित महसूस कर रहा है, उसे आगे क्या करना चाहिए? तो उसे दोस्तों आगे क्या करना चाहिए कि शांत हो, हो जाके उसे सोचना चाहिए और उसके प्रबंधन द्वारा किए गए सकारात्मक बिंदुओं को समझने का प्रयास करना चाहिए और प्रबंधन द्वारा बताए गए नकारात्मक बिंदुओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव। छियालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर, we start communicating when we are, हम संचार तब शुरू करते हैं जब हम क्या होते हैं? तो देखिए हम संचार तब शुरू करते हैं जब हम दोस्तों चिल्ड्रन यानी कि बच्चे होते हैं। ठीक, सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि Rita talks to her customers but she is unable to understand what they say, what should she do. Rita अपने ग्राहकों से बात करती है लेकिन वह उनकी बात नहीं समझ पा रही है, वह क्या करे? तो वह उसे करना क्या करना चाहिए कि इम्प्रूव हर लिसनिंग स्किल, उसके सुनने के कौशल में सुधार करना चाहिए। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, you are unable to share your message properly in an email, which skill should you improve. आप ईमेल में अपना संदेश ठीक से समझा नहीं पा रहे हैं, आपको किस कौशल में सुधार करना चाहिए? तो आपको राइटिंग कम्युनिकेशन यानी कि लिखने की संचार में आपको सुधार करना चाहिए। अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है फोर्टी नाइन नंबर का, you are scared to communicate with other, what are some way to solve this problem. आप दूसरों के साथ संवाद करने से डरते हैं, इस समस्या को हल करने के कुछ तरीके क्या हैं? तो ये हैं दोस्तों कि find your strength about communication, संचार के बारे में अपनी ताकत का पता लगाएँ, और find your weakness about communication, संचार के बारे में अपनी कमजोरी का पता लगाएँ। Find way to improve and learn more about your weakness, सुधार के तरीके खोजें और अपनी कमजोरियों के बारे में अधिक जानें। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ these. पचास नंबर क्वेश्चन है, Satish always agrees with her his manager, When his manager gives him feedback what do you do Satish would do. जब सतीश का मैनेजर उसे फीडबैक देता है तो वह हमेशा अपने मैनेजर से बहस करता है। तुम क्या करते हो, सतीश क्या करेगा? तो सतीश क्या करेगा कि लिसन एंड अंडरस्टैंड, सुनेगा और उसको समझेगा। पचास के यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका चौथा चैप्टर कंप्लीट होता है। इसके बाद दोस्तों हम लोग पांचवा चैप्टर पढ़ेंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और देखिए जो लोग टेलीग्राम नहीं ज्वाइन किए हैं आप लोग दोस्तों ये जो टेलीग्राम चैनल है Objective Center, इसको सर्च करिएगा और इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको स्टडी रिलेटेड मटेरियल और प्रीवियस ईयर का पेपर मिल जाएगा। ठीक, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.